Hello friends, I hope that you all must be doing good. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Israel Greece Cyprus summit के बारे में। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और अगर आप चैनल में नए हैं तो please do like subscribe the channel and press the bell icon. Friends, क्या हुआ है कि हाल ही में हमारे देश भारत को लेकर एक न्यूज़ सामने आई है और इस न्यूज़ के हिसाब से अगले साल होने वाले त्रिपक्षीय Israel, Greece और Cyprus के शिखर सम्मेलन में भारत को आमंत्रित किया जा सकता है। फ्रेंड्स, ये बयान ग्रीक के प्रधानमंत्री की तरफ से आया है। क्या हुआ है कि सोमवार को एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में ग्रीक के प्रधानमंत्री Kyriakos Mitsotakis की तरफ से कहा गया कि हमारा देश भारत जैसे देशों के साथ नेचुरल गैस एक्सपोर्ट पार्टनरशिप में इंटरेस्ट रखता है, जिन्हें यानी कि भारत को अगले साल होने वाले अगले त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन में भी आमंत्रित किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अभी हाल ही में इन तीनों देशों यानी कि Israel, ग्रीक और Cyprus द्वारा 4 सितंबर को त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था, जो यूरोप को निर्यात की जाने वाली ऊर्जा, जिसमें विशेष रूप से नेचुरल गैस और रिन्यूएबल एनर्जी पर ध्यान केंद्रित करने के साथ-साथ सहयोग पर चर्चा करने के लिए किया गया था। और इसी सम्मेलन में भारत को अगले त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन में आमंत्रित करने की बात कही गई थी। फ्रेंड्स, तीनों देश भारत के साथ सहयोग को एक बड़ी संभावना के रूप में देखते हैं, लेकिन इन तीनों देशों के द्वारा ये भी देखा जाता है कि इससे Bharat, Arab countries, Israel, Cyprus, Greece और यूरोप के बीच संबंध बन सकते हैं। और यहाँ पर ग्रीक के अलावा Cyprus और Israel के लीडर्स के द्वारा भी भारत के साथ सहयोग बढ़ाने की बात कही गई है। फ्रेंड्स, अगर इन तीनों देशों के गठबंधन को समझा जाए तो ये देश अपने नेचुरल गैस रिसोर्स को बेचने के मौके तलाश रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि अभी रसिया यूक्रेन वॉर चल रहा है और इस वॉर के चलते अमेरिका और यूरोप ने रूस पर कई सारे प्रतिबंध लगाए हैं। लेकिन इन प्रतिबंधों से नुकसान सिर्फ रूस को ही नहीं बल्कि यूरोप को भी हुआ है, क्योंकि यूरोप भी रूस से नेचुरल गैस आयात करता था। एक रिपोर्ट के मुताबिक यूरोप अपने नेचुरल गैस की रिक्वायरमेंट का 40% अकेले रूस से पूरा करता था, लेकिन अब प्रतिबंधों के चलते यूरोप रूस से नेचुरल गैस आयात नहीं कर पा रहा है। हालांकि अभी भी कुछ प्रतिशत गैस आयात की जा रही होगी, लेकिन इतनी नहीं जितनी पहले की जा रही थी। और अब यूरोप की इस आवश्यकता को Israel और Cyprus की तरफ से अपॉर्चुनिटी की तरह देखा जा रहा है। फ्रेंड्स, क्योंकि Israel पहले से ही ऑफशोर गैस रिजर्व को एक्सप्लॉइट कर रहा है और Cyprus के पास अब तक अनयूज्ड एनर्जी रिसोर्सेस हैं और दोनों देश यूरोपियन मेनलैंड पर नेचुरल गैस एक्सपोर्ट करने के लिए एकजुट होने के रास्ते तलाश रहे हैं। साथ ही तीनों देशों के संयुक्त बयान के अनुसार तीनों देश आपस में इलेक्ट्रिसिटी इंटरकनेक्टर और संभावित नेचुरल गैस पाइपलाइन जैसी ऊर्जा तालमेल को बढ़ावा देना चाहते हैं। वहीं Israel और Cyprus उनके देश के गैस भंडार को आइसलैंड से यूरोप में निर्यात करने पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा इस नौवें त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन के समापन के बाद तीनों देशों द्वारा एक संयुक्त बयान में कहा गया कि एनर्जी सेक्टर और विशेष रूप से नेचुरल गैस के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी और रिन्यूएबल एनर्जी अंतर्राष्ट्रीय कानून पर आधारित क्षेत्र में सहयोग के लिए एक ठोस आधार है। तो फ्रेंड्स, ये था सारा video Israel Greece Cyprus summit से रिलेटेड और इस समिट में अगले साल भारत को इनवाइट करने को लेकर। अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया है तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you so much.